बीजेपी रुखने पारलेमान रमेश विधूरी की मुश्किले बढ़ती जा रही है लोगसभा स्पीकर ने इंतिबा दिया है बीजेपी एमपी रमेश विधूरी ने पारलेमेंट में मुतनाजा और गैर मुहजब तपसीरा किया था BSP रुखने पार्लेमान दानिश अली पर किया था मुतनाजा तब सीरा देखिए उन्होंने गलत तरीके से कमेंट किया था रमेश विदूरी की मुश्किले अब कही ना कहीं बढ़ती हुई जा रही है लोगसभा स्पीकर ने इंतवा दिया है आपको बता दें कि उन्होंने दानिश अली पर मुतनाजा बयान दिया था मुतनाजा तरीके से उन्होंने उन पर कमेंट किया था लोगसभा स्पीकर ने दिया उन्हें इंतवा रमेश विदूरी की अब कहीं ना कहीं मुश्किले बढ अब कहीं न कहीं और ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है लोगसबा स्पीकर ने उन्हें इंतिबा दिया है बीजेपी एमपी रमेश हैं आपको बता दें कि पार्लेमेंट में मुतनाजा और गलत कमेंट उन्होंने किया था बीजेपी रुकने पार्लेमान दानिश अली पर उन्होंने मुतनाजा तपसिदा दिया था जिसके बाद अब उनकी मुश्किले बढ़ती हुई नजर आ रही है देखिए जिस तरीके से उन्होंने दानिश अली पर कमेंट किया वो कहीं भी बरदाश नहीं किया जा सकता जिसके बाद अब उनके उपर एक्शन लिया जा रहा है आला कि इससे अब कहीं न कहीं बीजेपी एमपी की मुश्किले बढ़ती हुई दिखाई दे रही है आपको बता दें बीजेपी रुखने पारल्यमान रमेश विदूरी हैं जिनके अब कहीं न कहीं मुश्किले बढ़ जाएंगी क्योंकि लोगसबा स्पीकर ने उन्हें इंतबहा दिया है बीजेपी एमपी रमेश विदूरी ने पारल्यमेंट में मुटनाज़ा और गएर मौजब तपसीरा किया था बीजेपी रुखने पारल्यमान दानिश अली पर उन्होंने मुटनाज़ा तपसीरा किया था देखिया उन्होंने गलत कमेंट किया था जिसके बाद अब उन पर एक्शन लेने की तैयारी की जा चुकी है अब कहीं न कहीं उनकी मुश्किले और ज्यादा बढ़ती हुई नज़र आ रहे हैं विजेपी रुपने पाल्यमान रमेश विदूरी की मुश्किले और ज्यादा बढ़ रही हैं लोगसबा स्पीकर ने उन्हें इंतिबा दिया है वहीं विदूरी के बयान पर अपोजिशन हमलावर होता जा रहा है लोगसबा स्पीकर से सस्पेंड करने का मुतालबा किया गया है विजेपी एमपी रमेश विदूरी को सस्पेंड करने का मुतालबा किया जा रहा है देखिए अब उनके उपर अपोजिशन भी हमलावर हो रहा है लोगसभा स्पीकर से दर्खवास की है मतालबा किया है कि उन्हें सस्पेंड किया जाए बीजेपी एमपी रमेश विदूरी को सस्पेंड करने का मतालबा किया चा रहा है एक तरफ उन्होंने गलत तरीके से गलत बयान बाजी किया और उसके बाद अब उनके उपर अपोजिशन भी हमलावर हो रहा है विदूरी के बयान पर अपोजिशन पूरी तरीके से हमलावर होता जा रहा है लोगसभा स्पीकर से उन्हें सस्पेंड करने का मतालबा किया गया है बीजेपी MP रमेश विधूरी को सुस्पेंड करने का मुतालपा किया गया है देखिए बीजेपी के MP है रमेश विधूरी जिन्होंने मुतनाज़ा बयान दिया उन्होंने ऐसी बात हाउस के अंदर कही जो उनको नहीं करनी चाहिए थी और वो भी स्पीकर जब उनके सामने ब कि यह बिदूरी जो कह रहे हैं यह बीजेपी की मन्शा है मैं रक्षामंत्री का खुद बहुत अधर करता हूं समान करता हूं उनकी मजबूरी थी उनको उटना पड़ा उन्होंने माफी मांगी पर मैं जरूर यह मांग करूंगा कि इस सांसत के खिलाफ कड़ी कारवाई की करनी चाहिए आम आदमी पार्टी के दो सांसत राजसभा में सस्पेंड हुए हैं रागव चड़ा और संजे संजे सिंग क्यूंकि वो नारे लगा रहे थे वो प्रोटेस्ट कर रहे थे और उनको सस्पेंड किया गया और बिदूरी ने जो बंद कर दिया जाएगा उसको एकसपंच कर दिया जाएगा लेकिन जो शासत दल के सांसत हैं वो लोगों के साथ गाली गलोच कर सकेंगे जो अलब संक्यक हैं उनको उनके लिए जो बहुती गंदे और घटिया अलफाज इस्तिमाल किये जाते हैं उनको इस्तिमाल कर सकेंग और कुछ नहीं होगा और हमारा जो सुप्रीम कौर्ट है जो कहता है हेट स्पीच तो हम बिलकुल उसकी अजाज़त नहीं देंगे इसको हम रोकेंगे क्या वो हस्तक्षिप करेगा इस मामले में और इस सांसत की जो सदसिता है ये तुरंट रद होनी चाहिए ये मांग पूरे देश के कोने कोने से आनी चाहिए लालू जी के पीछे तो और विपक्ष के तमाम नेताओं के पीछे तो सरकार पड़ी है और वो तमाम तोर तरीके इस्तिमाल कर रही है तो अब वो आएंगे और जो भी उनको कहना है कौर्ट के सामने रखेंगे देखते हैं क्या होता है ल पूरे मुस्लिम तबके के खलाफ है बीजेपी के मुस्लिम लीडरान इसे किस तरह बरताश कर रहे हैं अगर सरफ टेर्रिस्ट ही कहा होता उसकी तो हमें आदत है आप मेरा सोशल मीडिया देखिए तो टेर्रिस्ट बुलाने में तो ये ठकते नहीं है लेकिन उसके साथ जो होता हूँ कि पार्लिमंट में इस तरह के अलफाज इस्तिमाल किये गए नाराज भी होता हूँ क्योंकि आखिरकार ये तमाम मुसल्मानों के खिलाफ ही अलफाज इस्तिमाल हुए समझ में नहीं आता वो लोग जो बीजेपी के अंदर हैं मुसल्मान या बीजेपी के साथ जुड़े हुए हैं, वो किस तरह ये बरदाश करते हैं? मैं तो B.J.P. के बाहर रहके भी मुश्किल समझता हूं इन चीजों को बरदाश करना, जो लोग इनके साथ मिल के काम करते हैं, वो रात को सोते कैसे हैं, जब उनके साथ ही उनके बारे में इस तरह सोचते हैं, वो अलफाज जो उन्होंने इस्तिमाल किये, वो तमाम मुसल्मान कौम के खिलाफ इस्तिमाल हुए, सिर्व एक ऑनरेबल M.P. के खिलाफ नहीं, इससे पता चल जाता है कि इन लोगों के मुसल्मानों के तहट सोच क्या है, वो हमारे बारे में क्या सोचते हैं, शरमानी चाहिए इन लोगों को, नया पार्लिमंट, लेकिन वो ही पुरानी सोच, घटिया सोच. तो देखिए कि किस तरीके से यहां पर बीदूरी के बयान के बाद सब उनको घेरती कोई नजर आ रहा हैं, जहां पर यह कहा जा रहा है कि अगर सिर्फ टेररिस्ट कहा जाता मुसल्मानों को तो शायद वो बरदाश भी किया जा सकता था, पर टेरिस्ट से ज्यादा जिस त इस्तिमाल किया, जिन अलफाजों का उन्होंने इस्तिमाल किया वो पूरी तरीके से घलत है, नैशनल कॉन्फरिंस लीडर अमर अब्दूल्ला ने कहा कि बिदूरी का बयान पूरे मुसलिम तपके के खलाफ है, मुझे तो यह बात समझ में नहीं आ रहा ही कि बीजेपी के म मुसलिम लीडरान इसे किस तरीके से बर्दाश्ट कर रहे हैं, आखिर कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जाता?